आप सभी को मेरा नमस्कार, मैं डॉक्टर मिचेल फेल्प्स हूँ। मैं स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय के आपातकालीन विभाग में काम करने वाली चिकित्सक हूँ।
और मैं हूँ डॉक्टर ब्रायन राइस, मैं भी स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय के आपातकालीन विभाग में काम करने वाला चिकित्सक हूँ और आज का प्रस्तुतिकरण व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पर है।
हम सभी जानते हैं कि अस्पतालों में बीमारियाँ फैलती हैं और इस लेक्चर का लक्ष्य है आपको हाथ धोने, हैंड वॉशिंग के और व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण के उचित इस्तेमाल से इस रोग के संक्रमण को सीमित करने में सशक्त बनाना। व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण, जिसे पीपीई भी कहा जाता है, का लक्ष्य प्रदाताओं को संक्रामक या रासायनिक जोखिम से बचाना है। हालाँकि, यह रोगी की सुरक्षा के लिए भी है। मरीज खतरे में हो सकते हैं, या तो पहले से मौजूद बीमारियों से या ऐसी बीमारियों के संक्रमण से जो हम उनसे मिलते समय अनजाने में कमरे में ले जाते हैं।
कुल मिलाकर इस लेक्चर के उद्देश्य चौगुने हैं। पहला, हम हाथ धोने और उन्हें अच्छे से साफ करने के उचित तरीके पर चर्चा करेंगे। यह सुनने में आसान लगता है, लेकिन कुछ छोटी बातें हैं जो आपकी जान बचा सकती हैं। इसके पश्चात हम समझेंगे कि व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण या पीपीई में इस्तेमाल होने वाले कौन से अलग अलग उपकरण होते हैं। हम पीपीई के भिन्न भिन्न स्तर समझेंगे, सुरक्षा के न्यूनतम, मध्यम और अधिकतम स्तर, और उसके पश्चात दिन का ज़्यादातर वक्त पीपीई को पहनने और उतारने के सही ढंग पर केंद्रित होगा।
सही ढंग से हाथ धोना सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है जो सभी स्वयं को, अन्य कर्मचारियों को और मरीजों को बचाने के लिए कर सकते हैं। यह किसी भी स्थान पर किया जा सकता है जहां साफ पानी और साबुन हो। आप साबुन के बदले मद्य आधारित प्रक्षालक, हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं अगर यह आसान है या आपके पास साफ पानी उपलब्ध नहीं है।
तो अब हम अपने प्रस्तुतिकरण की पहली वीडियो पर पहुँच चुके हैं। यहाँ दस्ताने नग्न हाथ के प्रतिनिधि हैं और लाल पेंट साबुन रहेगा। और आप देख सकते हैं कि असलियत में हाथ के हर एक हिस्से तक पहुँचने के लिए कितनी विस्तारपूर्वक मेहनत और तकनीक की आवश्यकता है। यदि आप सावधान नहीं हैं और पर्याप्त समय नहीं लगाते तो आपके हाथों की पालमार सतहों को धोना आसान है, किंतु आप देख सकते हैं कि हाथों के पिछले, अंगूठों और उंगलियों के बीच के हिस्सों को खास ध्यान की आवश्यकता है। आप यह भी देख सकते हैं कि सफल डॉफिंग तकनीक या यूँ कहें कि उतारने के सफल तरीके के रहते, हमारी मॉडल अपनी हथेलियों पर जरा भी लाल साबुन न लगने देने में कामयाब रहीं, जो दर्शाता है कि उन्होंने खुद को और संदूषित होने से बचा लिया।
व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण के सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाले उपकरण दस्ताने हैं जो बैंगनी रंग में दिखाई दे रहे हैं। तीन लेयर वाला मास्क जो ऊपर के बाएँ कोने में दिखाई दे रहा है, संरक्षी चश्मा, गॉगल्स या फेस शील्ड जो ऊपर के दाएँ कोने में दिखाई दे रही है, और एक चोगा, गाउन जो नीचे दिखाई दे रहा है।
और याद रखें, कार्यकर्ताओं को हर मरीज से मिलने से पहले दस्तानों का नया जोड़ा पहनना चाहिए। पीपीई के अधिकतम स्तर को इस्तेमाल करते समय, जिसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे, आप दस्तानों की दो लेयर परत पहन सकते हैं और हर मरीज से मिलने से पहले बाहरी लेयर बदल सकते हैं। इसके बाद मास्क, तीन लेयर वाला मास्क, जिसे आमतौर पर सर्जिकल मास्क कहा जाता है, वह नीचे बाईं तरफ है और यह मास्क पहनने वाले व्यक्ति के मुंह से निकलने वाली छोटी बूंदों को बाहर निकल औरों को संक्रमित करने से बचाता है। यह मास्क अधिकतर उन वायरल कणों की छलनी नहीं कर पाता जिन्हें पहनने वाला अपनी सांस में अंदर ले रहा है, लेकिन बड़े कणों को जरूर रोकता है और कपड़े के मास्क से कई बेहतर सुरक्षा प्रदान करता है।
एन पचानवे मास्क जो ऊपर दिखाई दे रहे हैं, उनके यहाँ दो अलग उदाहरण हैं। यह मास्क उन कणों की छलनी करते हैं जो पहनने वाला अपनी सांस में ले रहा है। तथापि, इन मास्क को ठीक से फिट करना चाहिए ताकि दोनों तरफ जरा भी जगह न रहने पाए। हर ब्रांड का मास्क थोड़ा अलग फिट का हो सकता है, इसलिए उचित बचाव के लिए कार्यकर्ताओं को उन सभी ब्रांड के मास्क पहनाकर देखना चाहिए जो आपका अस्पताल इस्तेमाल करता है। जब भी कार्यकर्ता कोई नया मास्क पहनते हैं, नोज पीस, नाक पर आने वाला हिस्सा को उनके चेहरे के विशिष्ट आकार के समान होना चाहिए। फिर उस कार्यकर्ता को उस मास्क की फिटिंग परखनी चाहिए ताकि वो मरीज के कमरे में जाने से पहले सुनिश्चित कर सके कि ज़रा भी जगह तो नहीं है। पहनने वाले की आंखों को कणों के संक्रमण में आने से बचाने के लिए या तो गॉगल, चश्मे या फेस शील्ड, चेहरे की ढाल पहनी जा सकती है। वायरस, खून, अन्य शारीरिक द्रव या रसायन कार्यकर्ता को आंख की कोमल परत को छूने के समय हानि पहुंचा सकते हैं। आंखों के बगल के हिस्से को बचाने के लिए गॉगल आंखों पर ढंग से बैठने चाहिए। नज़र वाले चश्मे उपयुक्त सुरक्षा नहीं देते क्योंकि वे आंखों के बगल के हिस्से को नहीं ढकते। फेस शील्ड या कुछ प्रकार के गॉगल नज़र के चश्मे के ऊपर पहने जा सकते हैं।
एक चोगा, गाउन, सिर का कवर और जूतों का कवर कार्यकर्ता के कपड़ों, त्वचा और बालों को संक्रमण में आने से बचाने के काम आते हैं। कार्यकर्ताओं के पास जब भी ये होते हैं तो उन्हें सुरक्षा की एक अतिरिक्त परत प्रदान करने के लिए उपयोग किया जाना चाहिए।
संक्रमण के किसी भी खास खतरे के लिए व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरणों के विभिन्न स्तर हैं जिनका इस्तेमाल किया जा सकता है।
न्यूनतम पीपीई यानी दस्ताने और मेडिकल मास्क किसी भी मरीज से मिलते समय पहनने चाहिए। मास्क मरीज को कार्यकर्ता के अलक्षणीय संक्रमण से बचाता है और कार्यकर्ता को बहुत अच्छे ढंग से मरीज से निकलने वाली किसी भी बूंदों से बचाता है। एक ही मास्क अलग अलग कार्यकर्ताओं को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि जब वे सांस लेते हैं तो उसके अंदर का हिस्सा दूसरे व्यक्ति के लिए दूषित हो जाता है।
व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण के सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाले दो उपकरण दस्ताने और तीन लेयर वाला मास्क हैं।
दस्ताने का इस्तेमाल नियमतः अस्पताल में कार्यकर्ताओं के हाथों को ढकने के लिए किया जाता है। यह रोगाणुहीन दस्ताने भी हो सकते हैं अगर किसी विशेष प्रणाली के लिए हों। लेकिन आमतौर पर मरीज से मिलने के ज़्यादातर मौकों में अरोगाणुहीन नाइट्राइल या लेटेक्स दस्ताने इस्तेमाल किए जाते हैं। दस्तानों की किसी भी बाहरी लेयर को अगले मरीज से मिलने से पहले हमेशा बदलना चाहिए। दस्ताने पहने हुए अगर आपको लगता है कि आपने किसी दूषित सतह को छुआ है तो आप उन दस्तानों को पहने पहने अपने हाथों को प्रक्षालक हैंड सैनिटाइजर से साफ कर सकते हैं। यह खासकर व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण को उतारने के समय आवश्यक है। यदि दस्ताने प्रत्यक्षतः शारीरिक द्रव से दूषित हैं, उन्हें जल्द से जल्द बदला जाना चाहिए। पहनने का सही तरीका है पहले हाथ धोना, फिर दस्ताने पहनना और फिर मास्क। यदि आप किसी मरीज से मिलने के लिए सुरक्षात्मक चश्मे पहन रहे हैं तो उसे मास्क पहनने के बाद लगाएँ।
उतारने का सही तरीका है पहले दस्ताने उतारना और फिर अपने हाथ धोना। जब भी आप किसी भी संभवतः दूषित सतह को छूते हैं तो आपको अपने हाथ धोने चाहिए। याद रखें, हर उपयुक्त जगह को 20 सेकंड तक साफ करना चाहिए। हाथ धोने के बाद आपको मास्क उतारना चाहिए।
आपातकालीन विभाग में हर मरीज के लिए हम मध्यम स्तर पीपीई इस्तेमाल करते हैं। साथ ही अलगाव के किसी भी कमरे में या सामूहिक अलगाव कमरे में दाखिल हुए मरीजों के पास होने पर या आम मरीजों के श्वास इलाकों में होने पर। इस व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण में एन पचानवे मास्क और दस्ताने शामिल हैं। आदर्श रूप में आंखों की सुरक्षा के उपकरण इस्तेमाल करने चाहिए अगर उबकाई जैसी किसी चीज़ से आंखों में छोटी बूंदे के जाने की ज़रा भी चिंता हो। इसमें आपातकालीन विभाग में मरीज से मिलने के सभी स्थितियां समावेश हैं।
पहनने के सही तरीके के लिए, जैसा हम पहले देख चुके हैं, आप 20 सेकंड लगाकर हर उपयुक्त जगह को साफ करें। अगला कदम होगा दस्ताने पहनना और इसके बाद एन पचानवे मास्क पहनना। एन पचानवे मास्क बूंदों और हवा में होने वाले कणों के लिए काफ़ी अच्छी सुरक्षा प्रदान करता है और इसे उच्च जोखिम वाले इलाकों में ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। इसमें आपातकालीन विभाग में मरीजों से मिलना और दाखिल हुए और अन्य मरीजों की सेवा और श्वास इलाके शामिल हैं। पहने जाने वाला आखिरी उपकरण होना चाहिए, यदि उपलब्ध हो, आंखों की सुरक्षा उपकरण। एक बार फिर, गॉगल द्वारा आंखों की सुरक्षा नज़र ठीक करने के सामान्य चश्मों के मुकाबले बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि इससे आंखों के पास के इलाके को सुरक्षा मिलती है जो सामान्य चश्मे नहीं कर पाते। इन्हें मास्क पहनने के बाद लगाया जाएगा।
इस व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण को पहनने का सही तरीका है पहले दस्ताने उतारना, फिर उतारते समय अगर कोई भी दूषण लग जाए तो उसे हटाने के लिए हाथ को धोना। उसके बाद गॉगल हटाना और फिर एन पचानवे निकालना, जिसके लिए पहले निचला पट्टा निकालना चाहिए और फिर ऊपरी। फिर अपने हाथ पुनः धोना। अगर मास्क उतारने से पहले कभी भी आपके हाथ मास्क के बाहरी सतह को छूते हैं तो एन पचानवे के पट्टों को हटाने से पहले अपने हाथ दोबारा धोना अवश्य ध्यान रखें। व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण के उत्तमतर लेवल में हम आँखों के सुरक्षा उपकरण, एन पचानवे मास्क, चोगे के समान शरीर को ढकने का वस्त्र, दस्ताने और अगर उपलब्ध हो तो सिर और जूतों के कवर पहनते हैं। इसका इस्तेमाल आपातकालीन विभाग और आईसीयू में या कोविड 19 के गंभीर मरीज या किसी और श्वास तकलीफ के मरीजों के लिए गहन केयर यूनिट में होता है। जब भी एरोसोल की प्रक्रियाएँ हों तो इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। आमतौर पर ये इंटूबेशन या अंतरिक्षा जैसी अन्य प्रक्रियाएँ होंगी।
सही तरह से पहनने के लिए पहला कदम एक बार फिर 20 सेकंड के लिए अपने हाथ धोना है। इसके बाद यदि उपलब्ध हो तो आप जूतों के कवर चढ़ाएँगे, हालाँकि यह इस वीडियो में नहीं है। अगला कदम है चोगा या गाउन पहनना। जो चोगे पहने जा रहे हैं उनके जैसे कुछ चोगों में अंगूठों के लिए छेद होते हैं और कुछ में नहीं, और हो सके तो चोगे को पीछे से कसना चाहिए। इस वीडियो में दस्तानों के दो सेट इस्तेमाल किए जाएँगे, एक अंदर का और एक बाहर का, ताकि हथेलियाँ बूंदों या शारीरिक द्रवों से संक्रमित न हो। आप देख सकते हैं कि पहले अंदर वाले दस्ताने पहने जाते हैं और फिर, अगर इस वीडियो की तरह उपलब्ध हो, तो अंगूठे के छेद को ऊपर से खींचना चाहिए। अगला कदम है मास्क पहनना। एक बार फिर एन पचानवे के दो पट्टे होते हैं, हालाँकि यह पिछली वीडियो से जरा अलग मॉडल है। नोज पीस को फिट किया जाता है, जाँच करी जाती है कि ढीला होने के कारण जगह तो नहीं है, और फिर यहाँ दिखने वाले डॉक्टर के चश्मा पहने हुए होने के बावजूद आँखों के बगल के हिस्से को ढकने वाले सुरक्षा उपकरण पहने जाते हैं। आखिर में दस्तानों का दूसरा जोड़ा पहना जाता है। उस वक्त बालों का कवर अगर उपलब्ध हो तो उसे ऊपर से लगाया जाता है।
अधिकतम पीपीई को ढंग से उतारने के लिए पहले आप चोगा उतारेंगे, जिसके साथ आप बाहरी दस्ताने भी निकाल लेंगे। फिर आप अंदर वाले दस्तानों को साफ करने के लिए प्रक्षालक का इस्तेमाल करेंगे और फिर सुरक्षात्मक चश्मे उतारेंगे। आप दोबारा अपने हाथ धोएँगे और अंत में आप एन पचानवे मास्क उतारेंगे। अगर आपको कभी भी संदेह हो कि आपके हाथ या दस्ताने संक्रमित हुए हैं, तो अगले कदम के पहले अपने हाथ धोएँ।
इसमें कई जटिल और परस्पर संबंधित कदम हैं, इसलिए अगर आपके पास स्टाफ हो तो आप हर कार्यकर्ता के अधिकतम पीपीई को पहनने और उतारने की प्रक्रिया का अधीक्षण करने के लिए किसी व्यक्ति को निर्धारित कर सकते हैं, जो संभावित संक्रमण के प्रति चौकन्ना रहे। और जिस स्थान पर हमारे शिक्षक काम करते हैं, वहाँ पीपीई को पहनने और उतारने के उचित तरीके सिखाने के लिए औपचारिक ट्रेनिंग सेशन होते हैं जो कि कार्यकर्ता को मरीज सेवा स्थलों में जाने से पहले करने पड़ते हैं।
संक्षेप में, याद रखें कि हाथ धोना सबसे आवश्यक कदम है जो आपकी अस्पताल सेवा में काम करने वाला हर व्यक्ति कर सकता है। इसके अतिरिक्त, उचित व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण इस्तेमाल करना और पहनने और उतारने की उचित प्रक्रिया को ध्यान में रखना कर्मचारियों और मरीजों की सुरक्षा करता है।